गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम आपको मधुरिमा का चैप्टर नंबर थर्टीन फ्लोरेंस नाइटेंगेल एक अद्भुत नारी के बारे में पढ़ाएँगे। बच्चों, जैसा कि आपने मदर टेरेसा का नाम तो सुना ही होगा, जो कि एक समाज सेविका थी, जिन्हें हम मिशनरी ऑफ़ चैरिटी भी कहते हैं। फ्लोरेंस नाइटेंगेल भी इसी तरह से ऐसी ही एक महिला थी। इन्होंने निस्वार्थ और अथक सेवा करते हुए अपना जीवन अर्पण कर दिया। फ्लोरेंस नाइटेंगेल का जन्म इटली के फ्लोरेंस नगर में हुआ था। इनके माता पिता इंग्लैंड के धनी परिवार में से थे। फ्लोरेंस के जन्म के समय इनके माता पिता इटली का भ्रमण कर रहे थे, इसीलिए इनका नाम इस शहर पर रखा गया। इनकी बचपन से ही दुखी इंसानों व जानवरों की सेवा करने की प्रबल इच्छा थी। इन्होंने साहित्य, संगीत व चित्रकला में उच्च शिक्षा प्राप्त की और धनी परिवार और इतनी शिक्षित होने के बाद इन्होंने नर्स बनने की इच्छा प्रकट की। यहाँ तक कि कि इन्होंने अपनी शादी करने से भी मना कर दिया। फ्रांस में जाकर के उन्होंने नर्सिंग का नवीन ज्ञान प्राप्त किया और लंदन में एक नर्सिंग ट्रेनिंग स्कूल भी खोला। इंग्लैंड, फ्रांस और टर्की से रूस की घमासान लड़ाई हुई। समाचार पत्र में घायलों की दुर्दशा पर दिल दहलाने वाली घटना पढ़ करके फ्लोरेंस नाइटेंगेल रो पड़ी और छात्राओं को लेकर के अस्पताल पहुँची। लगभग दो वर्ष तक उन्होंने सभी सेवा और सहायता की, सभी की सेवा और सहायता की और सफ़ाई पर बहुत ध्यान दिया। रात्रि के को लैंप लेकर के जब वह घायलों को देखने जाती थी तो उन मरीजों का दुख समाप्त हो जाता था। इसी कारण उनका नाम लैंप वाली महिला पड़ा। यह पहली महिला थी जिन्हें लंदन में ऑर्डर ऑफ़ मेरिट से सम्मानित किया गया। इनका जन्म 22 मई अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज भी नाइटेंगेल निस्वार्थ अथक सेवा का प्रतीक मानी जाती हैं। धन्यवाद।